जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सभी? बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। कल मैं बैठा था, कुछ पढ़ रहा था, तो पढ़ते पढ़ते अचानक से मुझे विचार आया कि मैं ऐसे किन किन लोगों से मिला जीवन में। मिला इन द सेंस मतलब ऐसा नहीं कि आमने सामने मिला, मतलब ऐसे कौन कौन से लोग हैं जिन्होंने डायरेक्ट और इनडायरेक्ट रूप में मेरे जीवन को बदलने में मेरी मदद करी। अब आप कहेंगे डायरेक्ट इनडायरेक्ट मतलब मतलब एक तो वो लोग जो मुझे सामने से मिले और एक वो लोग जिनको जिनके videos मेरे सामने कहीं से आ गए, है ना, या फिर जिनको मैं सुनने लगा। हालांकि एक यूनिवर्स की प्लानिंग होती है, ईश्वर एक योजना बनाते हैं, अगर आपको कहीं पहुंचाना है, आपको किससे मिलाना है, तो सब कुछ तय होता है हमारे पूर्व कर्मों के अनुसार। तो मैं बैठा बैठा सोच रहा था, मैंने कहा ऐसे कौन लोग हैं जिनकी वजह से मेरे जीवन में बहुत परिवर्तन हुआ, केवल मैंने उनकी बात को मान लिया और मेरा जीवन बदल गया। और मैं बैठा बैठा उनको धन्यवाद दे रहा था और वास्तव में उन लोगों की वजह से कहीं ना कहीं जीवन में परिवर्तन आया। जैसे मैं आपको एक छोटी सी बात बताऊं कि पहले जैसे मेरे मम-, मेरी मम्मी जो है वो सत्संग सुनने जाती थी, तो मेरे को बोलती थी कि चल तू भी बैठ जा थोड़ी देर। मैं बोलता अरे मेरे को नहीं सुनना, तू सुना कर, मेरे को नहीं चलना है। ऐसा इस प्रकार का मेरा व्यवहार था, है ना। और वो जैसा एक जनरली होता है उस एज में, तो अच्छा बात उस एज की नहीं है, उस एज में तो सबके होता है, लेकिन कई लोग अध्यात्म की तरफ बहुत देर से पहुंचते हैं, जब तक बहुत देर हो चुकी होती है। लेकिन कुछ लोग मुझे ऐसे मिले जिनकी वजह से, जिनकी बातों से अभी मैं ये समझ पा रहा हूँ कि मैं यहाँ क्यों हूँ, इस बात पे कम से कम विचार कर पा रहा हूँ। सबसे बड़ी बात यह है। तो आज का जो मैं वीडियो आपको बना रहा हूँ, वीडियो आपके लिए मैंने जैसे थंबनेल आपने देखा होगा कि naam jap से मेरे जीवन में क्या परिवर्तन हुए, तो ये चीज़ मैं पिछले कुछ समय से कर रहा हूँ। हालांकि एक बात है कि आप कितनी भक्ति करते हैं, क्या करते हैं, ये बाहर किसी को पता नहीं चलना चाहिए। आप अपने मन में करते रहिए, अपने हिसाब से करते रहिए, है ना। बाहर इसलिए पता नहीं चलना चाहिए क्योंकि जब आप कुछ कर रहे हैं और कोई व्यक्ति देखेगा तो वो दस प्रकार के सवाल करेगा, और सवाल करेगा तो वो कहीं ना कहीं, जैसे कोई भी व्यक्ति आपको कोई बात बोलेगा तो आपका जो मन है उसके ऊपर विचार करेगा, आपका दिमाग विचार करेगा, तो उससे कहीं ना कहीं आप उस चीज़ में जैसे थोड़ा आगे निकले पर फिर थोड़े पीछे हो जाएंगे, क्योंकि विचार से ही आदमी आगे बढ़ता है, विचार से ही पीछे जाता है, है ना। तो इसलिए कहते हैं कि भक्ति आप कितनी कर रहे हैं ये किसी को बताना नहीं चाहिए, है ना, वो अपनी जगह है। लेकिन जैसा कि मैं कुछ लोगों से मिला और उनकी वजह से मेरे जीवन में परिवर्तन आया, तो ऐसे तो मुझे लगता है कि ये जो बात है, क्या परिवर्तन आया, ये बताना चाहिए, क्योंकि मुझे भी उन लोगों ने बताया तभी मैंने फॉलो किया और मेरे जीवन में परिवर्तन आया, है ना। जैसे law of attraction के बारे में बताते हैं कि law of attraction अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो किसी को बताना नहीं चाहिए। जबकि एक बात बताइए कि मैं एक समय जब मैं इंदौर पढ़ने गया था तो वहाँ मुझे एक सर मिले जिनका नाम प्रेरक सर था, है ना। तो उनसे मुझे ये पता चला कि कर्म क्या होता है, law of attraction क्या होता है, prarabdh क्या होता है। उससे पहले ये बातें सत्संग में भी होती है, पर मैं कभी सत्संग में बैठा नहीं, पर वहाँ चूँकि क्लास थी, क्लास थी तो बैठे थे। अब बैठे थे तो एक ऐसा व्यक्ति है ना जो कि जो टीचर जो हमके हमको पढ़ा रहे हैं, और उनके मुंह से हमको ये बात सुनने को मिल रही है कि बेटा जैसे कर्म करोगे वैसा फल मिलेगा। मैंने कहा ये ऐसी बात क्यों कर रहे हैं। और वो सर जो है वो ये बातें बहुत ज़्यादा बताते थे कि prarabdh कैसे बनता है, कर्म क्या होता है, अच्छे कर्म करो, ईमानदार बनो, कभी आप एग्ज़ाम दे रहे हैं, कभी सिलेक्शन नहीं हुआ, चिंता नहीं करना, है ना, ऊपर वाले ने कुछ ना कुछ आपके लिए अच्छा बना रखा है। तो उनकी बातों से वहाँ से मुझे एक जीवन में एक नया मोड़ आया। नहीं तो उससे पहले नॉर्मल चल रहा था, मतलब ऐसा कुछ सोचते नहीं थे, बस इसकी इससे लड़ना, उससे झगड़ना, ये करना, इसकी बात का बुरा मानना, उसकी बात का बुरा मानना, आ, बस थोड़ी छोटी मोटी अगर जॉब लग जाए तो बहुत है, बस इतना सा सोच पाना, इससे ज़्यादा सोचते नहीं थे। लेकिन जब मैं वहाँ पहुँचा और उन्होंने जब मुझे बताया कि किस प्रकार से आ, जो है चीज़ें काम करती है जहाँ पे आप रह रहे हैं, तो मैंने उन चीज़ों को समझा, फॉलो किया और वैसे करते करते मैं law of attraction में पहुँच गया। और उसके बाद से वास्तव में जैसा उन्होंने कहा था कि जितना आप सोच सकते हैं उतना आप प्राप्त कर सकते हैं। कोई भी चीज़ आप चाहते हैं पहले दिमाग में उसकी इमेज बनाइए पूरे विश्वास के साथ। और मैंने वो चीज़ करना शुरू करी, धीरे धीरे मैं law of attraction में आया और मैंने जैसा कि मैंने आपको बताया घर भी बनाया, गाड़ी भी हुई, सब कुछ हो गया। अब जो एक सामान्य व्यक्ति को चाहिए होता है कि यार एक घर बन जाए, गाड़ी आ जाए और सब कुछ हो जाए, तो वो सब चीज़ें जब हो गई तो अब होता क्या है ना, आपका दिमाग बोलता है कि और क्या, अब और क्या ही करेगा आदमी, है ना, क्योंकि हम अपन लोग जो है ना एक मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो अब एकदम से अभी ऐसा तो नहीं सोच सकते कि मेरे को प्राइवेट जेट चाहिए, कर भी क्या लेंगे, मान लो आ भी जाएगा, है ना, हालांकि आप सोचेंगे तो वो भी आ जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है, बहुत सारे लोग लेके भी आए हैं, है ना। लेकिन वहाँ से फिर मैं मुझे एक ऐसे ही मैं बैठा था, वीडियो देखने की आदत तो रहती है अपनी, तो मुझे जो है law of attraction में मैं सारी चीज़ें कर रहा हूँ और आपको भी बताता हूँ, आप जो चाहे वो रिसीव कर सकते हैं, वो हासिल कर सकते हैं अपने जीवन में, पूरा विश्वास करिए। लेकिन आज जो टॉपिक हमने चुना वो चुना है नाम जप, है ना। इसके बारे में पहले मैं भी ऐसे ही सोचता था कि भगवान अगर होते हैं तो क्या वो ये बोलेंगे कि मेरा नाम लोगे तब तुम्हारा उद्धार करूंगा, तब तुम्हें मैं घोड़ा दूंगा, गाड़ी दूंगा, ये दूंगा, वो दूंगा। तो पहले दिमाग इतना था कि कुछ चीज़ चाहिए उसके लिए भगवान का नाम लो। लेकिन बाद में जब मैं एक दिन बैठा बैठा वीडियो देख रहा था तो प्रेमानंद जी का वीडियो मेरे सामने आया, दो साल तीन साल पहले, दो साल तीन साल की बात हुई होगी। और उनसे कोई पूछ रहा था कि भगवान मेरे जीवन में, क्योंकि क्या होता है ना कि जैसे ये सब चीज़ें हो गई तो अब उसके बाद कहीं ना कहीं मन तो दौड़ता है, क्या करें क्या नहीं करें, अशांत रहता है किसी न किसी कारण से। ऐसा नहीं है कि पैसा आ जाने के बाद शांति रहती है, फिर दिमाग दौड़ता रहता है, दिमाग के घोड़े दौड़ते हैं। तो किसी ने उनसे पूछा कि मेरे साथ ऐसा ऐसा होता है, ये ये चीज़ें वो चीज़ें, तो उन्होंने एक बड़े कॉन्फिडेंस, मतलब जो उनका इतने समय का जो अनुभव था, उन्होंने कहा कि नाम जप करो सब हो जाएगा। मैंने कहा नाम जप करो और ये व्यक्ति पूछ रहा है कि मुझे जीवन में शांति चाहिए, अब मुझे ऐसा लगता था कि नाम जब भगवान का नाम लोग इसलिए लेते हैं ताकि उनको कुछ मिल जाए, पैसा, धन, दौलत, शांति भी मिलती है क्या? फिर मैंने रिसर्च करना शुरू किया और videos देखे और videos देखे, और वहाँ जाके मुझे लगा कि यार मतलब कि जैसे क्या होता है ना कि ये पता चला कि हम इस संसार में केवल पैसा कमाने नहीं आए। ये चीज़ पता चली कि हम इस संसार में आए तो केवल इसलिए थोड़ी आए कि आ, पैसा कमा लो, बढ़िया अपना बिजनेस सेट कर लो और बस। फिर पता चला कि यार कुछ तो है ऑब्जेक्ट, है ना। एक एक शायरी मैं कल ही देख रहा था, आपको थोड़ा सा सुनाता हूँ, आपको भी अच्छी लगेगी। अब ये ऐसी शायरियाँ अब लगती है कहीं ना कहीं, है ना, कि कर लूँगा जमा दौलतो ज़र उसके बाद क्या, और ले लूँगा एक शानदार सा घर उसके बाद क्या। मतलब ये चीज़ें जब आ जाती है तो उसके बाद फिर दिमाग कहता है आप क्या करना भी है और बताओ, ऐसा है ना। इसके बाद एक और है, शेरो सुखन की खूब सजाऊंगा महफिलें, दुनिया में होगा नाम मगर उसके बाद क्या, है ना। और मौज आएगी तो सारे जहां की करूंगा सैर, वापस वही पुराना नगर उसके बाद क्या, है ना। एक रोज मौत जिसका दर खटखटाएगी, बुझ जाएगा चरागे कमर उसके बाद क्या, है। तो कुल मिला के ये समझ में आया कि यार क्या ये जीवन इसलिए मिला है कि अपन बढ़िया जो है अच्छा काम करो, पैसा कमाओ, बैंक बैलेंस बढ़ाओ, ज़मीनें लो, ये सब करो। तो वहाँ से यार कुछ तो है इस ज़िंदगी का उद्देश्य। और जब उद्देश्य पता करने की कोशिश करी तो पता चला कि आप नाम जप करिए, सारे सवालों के जवाब आपको अंदर से ही मिल जाएंगे। सही है यार, ठीक है यार। तो कहीं ना कहीं अब मैं आपको बताऊं कि जब से उस समय से फिर मैंने धीरे धीरे मेरे हिसाब से जितना भी मैं कर सकता हूं, मैंने ये चीज़ें नाम जप करना शुरू किया, आध्यात्मिक चीज़ें पढ़ना शुरू करी, भगवत गीता मैंने पढ़ना शुरू करी। और आपको एक सच्ची बात बताऊं कि ये जो एक आप इस चैनल से जुड़े हैं, पिछले नवंबर में एक वीडियो वायरल हुआ था जो आपने देखा होगा, वो तभी हुआ जब मैंने भगवत गीता पढ़ते पढ़ते मुझे दो तीन महीने हो गए थे उस समय, है ना। उस समय मेरी दूसरी बार स्टार्ट हो गई थी और अचानक से एकदम से लाइफ में चेंजेस आया, आप इतने लोग मुझसे जुड़े। तो चीज़ें कहीं ना कहीं काम करती है। और एक समय बाद वो नहीं रह जाता है कि मुझे ये चाहिए, वो तो हम कर ही रहे हैं, हम जैसा सोचेंगे वैसा आ जाएगा, law of attraction लगाएंगे ना, सब आ जाएगा। लेकिन जो नाम जब आप जब करते हैं तो आपका मन शांत हो जाता है, आपको अंदर से सारे सवालों के जवाब मिलने लगते हैं कि मैं यहाँ क्यों हूँ। और उसके बाद जो सबसे बड़ा जो चमत्कार होता है वो ये होता है, आप गुस्सा करना छोड़ देते हैं, छोटी मोटी बातों को ध्यान में रखते हैं। आपको पता, ये समझ में आता है कि ये सब माया है, मतलब मुझे केवल मेरा उद्धार करने के लिए ये जीवन मिला है और उद्धार होगा कलयुग केवल नाम अधारा, सुमिर सुमिर नर उतरे पारा। मतलब इस कलयुग में केवल नाम से ही भगवान इतनी सी परीक्षा लेते हैं हमारी, ज़्यादा बड़ी नहीं लेते हैं। भगवान बोलते हैं बेटा तू एक काम कर, तेरे में ऐसे मैथ्स, रीजनिंग जो है इंग्लिश, केमिस्ट्री, फिजिक्स, इतना माथाफोड़ी नहीं करूँगा, है ना, मैं भगवान हूँ, तो तू केवल छोटी सी परीक्षा दे ले, नाम लेता रहे।
तुझे सब समझ में आ जाएगा। और वास्तव में जब से मैंने वो videos देखा तो उसके बाद से मैंने ये चीज़ करना शुरू करी शुरू करी तो कई सारे सवालों के जवाब मेरे अंदर अपने आप आने लग गए। और मैं आपको वीडियो बना के जो बताता हूँ वो ऐसा नहीं है कि मैं कहीं पढ़ के आपको बता देता हूँ, अपने आप अचानक से कहीं कुछ क्लिक होता है और वो मैं बताना शुरू कर देता हूँ। ये ऐसे ऐसे चमत्कार शुरू हुए। उसके बाद में अब मैं जैसे आ, कहीं मतलब जब मैं विचार करता हूँ तो अब विचार ऐसे आते हैं कि यार मैं समय को सेव कर लूँ, है ना। समय को सेव कैसे? नाम जप कर लूँ। ये समय जैसे फालतू बैठा हूँ, फालतू विचार कर रहा हूँ, चलो इससे तो नाम जप कर लो। और कहीं ना कहीं लगता है कि एक एक और अकाउंट जो कि हमको मेंटेन करना चाहिए, ऊपर वाला, नीचे वाला तो कर ही रहे हैं, एस बी I का, H D F C bank का, एक्सिस बैंक का, ये तो चल ही रहा है। साथ ही साथ समय निकल रहा है और बहुत फास्ट निकल रहा है। तो जब भी कभी कोई नेगेटिव विचार आता है तो उसी समय नाम जप चालू हो जाता है, ताकि समय सेव कर लो। नेगेटिव विचार सोचने से तो बढ़िया है ये। तो इससे कहीं ना कहीं पॉजिटिविटी बनी रहती है और व्यक्ति ये छोटी मोटी चीज़ों पे ध्यान नहीं देता है। कभी कुछ छोटा मोटा नुकसान हो गया, ठीक है, it's okay, है ना। और ये एक दिमाग में ऐसे आने लगा कि ये जो जहाँ जो कुछ भी हमें मिला है ये सब ऊपर वाले का दिया हुआ है, हमारा कुछ नहीं है। मतलब ये घर ऐसा नहीं है कि मेरा घर, मेरा नहीं है, ये भगवान ने दिया है आपको कि मेरी तरफ से रहो, है ना। ये कपड़े उन्होंने दिए हैं पहनने के लिए। ये भाव अंदर से आने लगे अपने आप। नहीं तो पहले अहम भाव रहता था, मतलब मैंने देखो मैंने घर बनाया, पहले ऐसे मेहमान आते थे देखो मैंने, बाद में पता चला मैंने नहीं, ये भगवान का दिया हुआ है। और वो चीज़ जब होती है तो इसका मतलब हमारे Law of Attraction में होता है एक तरह से सरेंडर। चीज़ें दोनों एक जैसी है, है ना, इसको सरेंडर बोलते हैं। हमने सरेंडर कर दिया, हमारा कुछ नहीं है। और कहीं ना कहीं एक और चीज़ पता चली कि यार जीवन का केवल उद्देश्य इतना नहीं है कि काम कमाई करो, खाओ पियो, अपना बैलेंस भरो, बस। आ, सबसे पहले सेवा, परिवार की सेवा, है ना, ताकि परिवार के लोगों के प्रति अच्छे भाव आने लगते हैं। फिर उसके बाद समाज की सेवा, समाज के प्रति अगर आपका कुछ बनता है, जैसे कि समाज की सेवा का मतलब केवल ये नहीं होता है कि उनको पैसे दे दो। देखो पैसा अगर आप किसी व्यक्ति को दोगे तो वो खा पी के ख़त्म कर देगा, उससे उसका कोई उद्धार नहीं होना है। कई सारे लोग ऐसे जैसे होता है ना कि सर पैसा देना पड़ता है क्या लोगों को, पैसा देने से तो एक तो आदत बिगड़ती है उनकी, वो कुछ काम करेंगे नहीं। दूसरी ये कि वो क्या करेंगे, खा पी के ख़त्म, फिर आ जाएंगे, वो कंडीशन तो वही रहेगी। तो ऐसा कुछ करो जिससे उसका उनका जीवन बदले, उनके विचार करने की जो क्षमता है, जो विचार हैं, विचार बदले। ये सबसे बड़ी सेवा होती है कि अगर आप किसी व्यक्ति के जीवन को ऐसा कर देते हैं कि वो उसके विचार पूरे बदल जाते हैं, वो पहले से पूरा बदल जाता है, खुद कुछ ना कुछ करने लगता है, उसके अंदर से गुस्सा कम हो जाता है, इरिटेशन कम हो जाता है, वो लोगों का भला सोचने लगता है, परिवार वालों का भला सोचने लगता है, परिवार के लोगों के लिए कुछ करने लगता है, जब वो लड़ाई झगड़े नहीं करता है, जब ये सोचता है कि यार इतना बड़ा भी जीवन नहीं है, क्या भाई भाई से अलग होना यार, क्या भाई के प्रति नफरत रखना, क्या अपने परिवार वालों से दूर रहना, जब ये भाव उसके अंदर आने लग जाए, मतलब आपने बहुत बढ़िया काम किया। पैसा देने से क्या हो जाएगा? तो बात केवल पैसे की नहीं होती है, सेवा करना मतलब पैसा नहीं होता है, है ना। तो ये भाव अंदर आने लगे।
जब भी कभी मैं बाइक से जाता हूँ तो कोशिश करता हूँ कि ये मैं बाइक से यहाँ से वहाँ तक जा रहा हूँ तो समय बचा लूँ, naam jap कर लो, चलो ऐसा कर लो। बहुत परिवर्तन हुआ। और गुस्सा, चिड़चिड़ापन, ये सब का तो कोई समय नहीं बचता है उसमें। नहीं तो अदरवाइज़ क्या होता है ना, जब हम नाम की तरफ नहीं जाते हैं तो फिर हम हम दुनियादारी में फंसे हो रहते हैं, संसारिक चीज़ों में। इन्होंने ऐसा बोला, अब कोई कुछ बोलता है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि ये तो माया है, ये माया है, हमको मतलब नाम लेने से रोक रही है, हमको कुछ अच्छा काम करने से रोक रही है, हमारा ध्यान भटका रही है। जैसे ही कोई कुछ कहता है, कहीं से पता चलता है कि सर वो आपके बारे में ऐसा बोल रहे थे, तो लगता है कि मैं कोई यहाँ सालों साल ऐसा तो है नहीं कि एक हज़ार साल रहूँगा ताकि उसके ऊपर मैं रिएक्ट करूँ, है ना। सबका एक निश्चित समय मिला है, तो इसमें समय अपने को ख़राब नहीं करना। तो ऐसी चीज़ें अपने आप अंदर से आने लगती है। तो naam jap से बहुत कुछ होता है। naam jap केवल इसलिए नहीं करते हैं कि धन मिल जाए, वो तो वैसे भी मिल जाएगा, वो तो कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन उससे आपको जो शांति मिलेगी, जो आपके विचार बदलेंगे, है ना। जैसे मेरी मम्मी, मैंने आपको बताया था कि मेरी मम्मी चल फिर नहीं सकती शुरू से जब वो छोटी थी, तो मैं जब छोटा था मैं उसको बोलता था क्यों मम्मी तू इतने भगवान के नाम लेती है, भजन करती है, तो तेरे भगवान तेरा पैर क्यों नहीं ठीक कर देते? तो वो कहती है कि ये तो मेरा कुछ ना कुछ पूर्व कर्म है जो मुझे भुगतना ही है, लेकिन जब भगवान का नाम लेती हूँ तो कम से कम वो मुझे ये याद ही नहीं आने देते कि मेरे साथ ये प्रॉब्लम भी है, और मेरे सब काम हो जाते हैं, है ना। मतलब मुझे ऐसा कभी पता नहीं चलता है, है ना। जैसे सब काम कर ही देते हो, तुम कर देते हो, कभी कुछ लाना है तू लेके आ जाता है, ये कर देती है, वो कर देता है, ये कर देता है, मुझे कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है, और ये तो मेरा prarabdh है, ये तो भोगना ही पड़ेगा। तो ये विचार कहाँ से आता है? ये विचार भगवान का नाम लेने से आता है। अब जब भगवान का नाम नहीं लेते हैं व्यक्ति, तो वो अपने आप को कोस कोस के पूरा जीवन निकाल देता है। देखो दोनों में बहुत डिफरेंस है। जो भगवान का naam jap करता है तो वो फास्ट रहता है, उपवास रहता है, तो वो उपवास रहता है तो खाना नहीं खाता है, लेकिन प्रसन्नता के साथ भूखा रहता है। और जब भगवान का naam jap नहीं करता है, वो किसी और तरीके से भूखा रहेगा। अगर उसके भूखे रहने का prarabdh है तो किसी न किसी तरीके से अस्पताल जाना आ जाएगा, कोई घर में कलेश हो जाएगा, खाना नहीं मिलेगा और परेशान रह रहे कि आज तो खाना ही नहीं मिला है, किस्मत ही खराब है, और ऐसे रह रहे कि पूरा दिन भूखा रहेगा। और जो भगवान का naam jap करता है उसका ऐसा योग बनेगा, ऐसी बुद्धि आएगी कि चलो आज मैं उपवास रह लेता हूँ, और बड़ी खुशी, बोले गुलाब जामुन खाओगे? अरे नहीं नहीं आज तो मेरे उपवास है, आज तो नहीं खाऊंगी, है ना। बोले अरे खा लो, अरे एक गुलाब जामुन के लिए कोई उपवास तोड़ूंगी क्या, कैसी बात करते हो। और एक वो कि खा लो और हाथ में लिया और पता चला कि इतनी देर में नीचे गिर गया हो, किस्मत ही खराब है। तो naam jap से ये होता है आपके सोचने की जो आप जो सोचने का तरीका है वो बदल जाता है और आप हर चीज़ को खुशी खुशी सह लेते हैं। तो जैसे मैंने उससे कहा, मैंने कहा कि भगवान पैर ठीक क्यों नहीं कर देते? बोले भगवान क्यों करेंगे, मेरा कर्म है, मेरे को भुगतना है, लेकिन वो ये शक्ति दे देते हैं कि मैं इसको आराम से सह लेती हूँ, मुझे याद ही नहीं आता है ये। नहीं तो अदरवाइज़ मैंने देखा बहुत सारे लोग अपने आप को बहुत बढ़िया है, सब कुछ जीवन में उनका अच्छा है, फिर भी कोसते रहते हैं, क्या ज़िंदगी है, क्या ज़िंदगी है, ये है वो है। लेकिन जैसे आप naam jap करना शुरू करेंगे तो आप देखेंगे ओरा पूरा बदल जाएगा।
अब देखो, मुझे भी ये बात किसी से सुनने को मिली, तो सुनने को मिली तो ऐसा नहीं कि उन्होंने मुझे कहा कि तुम ये करो ज़बरदस्ती, नहीं, सुनने को मिली, मैंने कहा चलो करके देखते हैं, क्योंकि दिमाग के घोड़े तो दौड़ते हैं। जब Law of Attraction के बारे में किसी से सुनने को मिला तो सोचा चलो फॉलो करके देखते हैं। और उन लोगों से ऐसा नहीं है कि मुझे उन्होंने पर्सनली बोला, बस सुना और मैंने फॉलो किया और जीवन में परिवर्तन हो गया। और एक और बात, समय आया था, तो वैसे ही आप में से जिसका समय आ जाएगा वो बात को पकड़ लेगा, जिसका अभी समय नहीं आएगा मान लो, तो वो अभी उसको थोड़ा-थोड़ा विश्वास होगा, फिर थोड़े समय बाद, लेकिन ये चीज़ छोड़ेगी नहीं आपको। ये वीडियो आपके सामने आता रहेगा, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ आता रहेगा। पर जब तक अगर आपको थोड़ा इस वीडियो में आप यहाँ तक पहुँच गए, अगर इस वीडियो में आप यहाँ तक पहुँच गए मतलब कि आपका टाइम आ गया, ये समझ लो आप। क्योंकि जिसका टाइम नहीं आया है वो छोड़ के निकल चुका होगा, वो यहाँ तक बैठा भी नहीं होगा अभी, वो गया होगा, यार एक फालतू बात है। लेकिन अगर आप यहाँ तक पहुँच गए मतलब कि ऊपर वाला चाहता है कि आप नाम लें, क्योंकि आपका जीवन बदलने वाला है। सौ परसेंट पूरा लिख के साइन करके दे सकता हूँ मैं, इतना तो विश्वास है मेरा, विश्वास की बात है, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद है आप सभी को। ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, है ना। फिर इसके बारे में और बातें बताऊंगा आपको बहुत सारी, तो आप कमेंट करिएगा, कमेंट में पढ़ता हूँ आपकी, ऐसी बात नहीं है, अच्छा लगता है मुझे। Thank you उसके लिए आप सभी को, है ना। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और अभी जो नया क्लास है हमारा Law of Attraction का, उसमें हम यही बातें करते हैं, Law of Attraction की भी बात करते हैं, आध्यात्मिक की भी बात करते हैं। तो ये अभी हम 25 August से शुरू करेंगे। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप उस पर ज्वाइन कर लीजिएगा, नंबर भी है, आप WhatsApp कर दीजिएगा, ठीक है। Thank you. Video कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। Thank you so much.